कहते हैं न, प्रक्रती है तो हम हैं, और हम यदि प्रक्रती को चोट पहुचाते हैं, उसे गंदा करते हैं या उसे विचलित करते हैं, मतलब हम खुद को ही नुकसान पहुचा रहे हैं। स्वच्चता हमारे संसकारों में जब तक शामिल नहीं होती, तब तक वह आयाम प्राप्त करना मुम्किन नहीं, तो कठेन जरूर हो सकता है। जग़ जग़ फैली गंदगी और उस और हमारी उदास हींता, हमें एक चुनौती भी देती लगती है। स्वच्चता का महत्व और उसे अपनी आदत में शामिल करने का प्रयास करने की और यहां लगू फिल्म संकेत करती है। किसे ने कच्रा फेक दिया। चल अपनी उठा लेते हैं। कौन है यह। क्या बता हुआ। अपने समझाना पड़ेगा शायदी ने। हाँ, चल अपनी समझाते है। आप ऐसे प्रयावरिन को दूशीत नहीं कर सकते। क्योंकि आप जिसको नुक्सान पहुचाना चाहते हैं, वहीं आपको नुक्सान होने से बचा रही है। हमें मत सिखाए, हमें बोलने की ज़रूरत नहीं है। सोचिए कि जिस जगर पर कच्रा ही कच्रा होगा, यह जिस जगर पर पल्यूशन ही पल्यूशन होगा। अपर कैसे रहेंगे आप लोग ऐसे? ऐसे सोच तुम्हारी ही होगी. ठोड़ यार, कहां इनके मूँ लग रहे हैं? चलो. आपको लगी तो नहीं? नहीं, नहीं, इसकी नहीं लगी. पर आप एक बार सोचेगा कि जब आपने कच्छा फेक और आप उसी पे गिंग रहे हैं. जैसे आपको दर्द हुआ, ऐसी सद्धी बाता को भी होता है. एक बार तो सही पन आप इसके पारे में जड़ों से सोचेगे. अभी मत चले. यिक बारा हैं जड़ों से छोफे हैं. झाल, एक बार। जन्जन ने अम जान लिया है स्वच्चता का यही संस्कार अपना कर जिस तरह हमारी छावनी परिशन भारत में छटा स्थान बनाने में सफलता हासिल की है आईए हम सब मिलकर स्वच्चता को अपना धेय बनाए और महुं छावनी परिशत को नंबर वन के शिखर पर लाने में जी चांग से जुचचता चलो बनाएं विश्व में भारत की एक शान सच्च चमकता देश हो यही हो अभियान यही हो अभियान जय हिंद जय सच्च भारत